नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करती हूँ आप सब सुरक्षित होंगे, स्वस्थ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। हम हैं एग्जामपुर कलम से क्रांति और मैं आप सभी बच्चों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करती हूँ। जल्दी से जल्दी पहले तो आप सभी आ जाइए, जुड़ जाइए, उसके बाद क्लास का भी शुभ आरंभ हम कर देंगे। तो मुझे लगता है नोटिफिकेशन सभी के पास पहुंच गई होगी कि क्लास लाइव हो चुकी है, तो जल्दी से सभी समय पे आ जाइए फटाफट से क्लास में। Chhavi Singh, Nancy Pathak, my life, P N I S, Sweety Kumari, Sanju, सभी को गुड मॉर्निंग, राधे राधे, राम राम। चलिए फटाफट से क्लास में जुड़ जाइए, उसके बाद क्लास का भी शुभ आरंभ कर देंगे। आयुष तिवारी, रणवीर 786, जल्दी से जल्दी आ जाइए भैया, तुम लेट हो आज। नरेंद्र कुमार, कुमार विश्वास। तो sexual reproduction in a flowering plant, पुष्पों में लैंगिक प्रजनन चैप्टर चल रहा है, जो आपके class 12 का चैप्टर नंबर सेकंड है। थ्योरी हम कंप्लीट कर चुके हैं, पीडीएफ आपको इसकी पूरी थ्योरी की मिल चुकी है, जो जो हमने क्लास में किया है हर एक टॉपिक को हम कवर कर चुके हैं इस क्लास की, जो आपके पेपर में पूछा जाता है। नीट प्लस आपके बोर्ड के लिए, दोनों के लिए थ्योरी मैंने आपको करवा दी है। प्लस अब हम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो क्वेश्चंस हमारे चल रहे हैं, पहले क्वेश्चंस को कंप्लीट करेंगे। जितने क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं इस चैप्टर से रिलेटेड आपके नीट में या फिर आपके बोर्ड के पेपर में। अभी तो मैं आपको एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करवा रही हूँ, लेकिन मुझे एक दिन दोगे जिस दिन मैं मैराथन रखूंगी उस दिन मैं आपके बोर्ड के यूपी बोर्ड, एचपी बोर्ड, मतलब विभिन्न जितने भी बोर्ड आपके, दिल्ली बोर्ड मतलब सीबीएसई बोर्ड, जो भी बोर्ड में से प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे गए हैं, one liner, two liner, three liner, वो आपको मैं दे दूंगी एक क्लास में, ठीक है। फिलहाल हमें एमसीक्यूज प्रैक्टिस कर रहे हैं, क्योंकि जितने भी गवर्नमेंट जॉब आते हैं उसमें हमसे एमसीक्यूज से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो हमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पढ़ना और समझना आना चाहिए। अभी तो मैं पढ़ पढ़ के आपको सुनाती हूँ और ऑप्शंस पढ़ती हूँ, लेकिन ये आपका काम है कि जल्दी से जल्दी क्वेश्चन पढ़िए और उसके बाद ऑप्शंस पढ़िए, ठीक है बेटा। चलिए।
<clears throat> My life and IAS, Ayush Tiwari, अभी तक सारे बच्चे नहीं आए तो जल्दी से आ जाइए। क्लास पसंद आए तो क्लास को लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है, और सबके साथ शेयर करिए। देखिए आप इतने बच्चे जुड़ते हैं, अगर हर एक बच्चा पांच बच्चों को आगे जोड़ता है तो कितनी स्ट्रेंथ हो जाएगी हमारे। आप मैक्सिमम जो क्लास में जो मेरे को स्ट्रेंथ है वो 50 बच्चों की स्ट्रेंथ है जो आप आते हैं, है ना। उसमें से जो कुछ बच्चे हैं जो लगातार पढ़ते हैं, थ्योरी भी, क्वेश्चंस भी, कुछ बाद में भी देखते हैं, तो मैं मान के चलती हूँ कि बाई चांस मैं मान के चल रही हूँ कि 50 बच्चे हैं भैया क्लास में, तो हर एक बच्चा अगर पांच बच्चों को जोड़ेगा, पांच बच्चों तक, पांच बच्चों बच्चों तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचाएगा कि हमारी क्लास ट्वेल्थ बोर्ड चल रही है, तो हमारे पास कितने हो जाएंगे, five into five twenty five, two fifty students हमारी क्लास में हो जाएंगे। तो देख लो, ये तो सिर्फ पचास बोला जो मिनिमम है, और कई बच्चे क्लास देखते हैं बाद में जो लाइव नहीं आ पाते। तो भैया ये बताइए, हर आप एक बच्चे को तो जोड़ सकते हो ना, इतना काम तो आप सभी कर सकते हो, तभी तो क्लास की स्ट्रेंथ बढ़ेगी, है ना, तभी तो मजा आएगा। मजा मतलब ये है बेटा, मजा कहने का मतलब ये है कि आप सभी को एक अच्छा कंपटीशन भी महसूस होगा जब सारे बच्चे आएंगे, जब आप क्वेश्चंस आंसर दोगे तो एक क्लास में एक इन्वायरमेंट बनेगा और हमें भी अच्छा लगेगा कि भाई जितनी हम मेहनत यहाँ पर करते हैं, क्योंकि देखिए ऑफलाइन में तो आपको सिर्फ ऐसे बोल देंगे, पढ़ा देंगे, लेकिन ऑनलाइन जब हम यहाँ पर पढ़ाते हैं तो हम अपना बेस्ट देते हैं। कहने का मतलब आपके लिए बेस्ट क्वेश्चंस होते हैं, best question with best explanation, with आपकी थ्योरी भी आपको दी जाती है, प्लस आपको कंटेंट भी अगर एक्स्ट्रा कुछ बात होती है तो एक्स्ट्रा कंटेंट भी दिया जाता है। चलिए ठीक है, तो बात समझ में आ रही है, समझ में आई चीजें? तो यही बोल रही हूँ, हर एक बच्चा पांच बच्चों को जोड़िए, ठीक है। अगर आप पांच बच्चों को जोड़ते हैं तो क्लास की स्ट्रेंथ बढ़ती है। अपने ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लीजिए कि भैया पांच बच्चों को जोड़ना है, ठीक है। इतना काम आप सभी कर सकते हैं और ये मैं जानती हूँ कि आप ये काम करेंगे, कर लेंगे ना। चलिए, तो आपके ऊपर छोड़ दिया भैया। चलिए ओके, दिशा ठाकुर, आयुष तिवारी, सभी के पास ये इंफॉर्मेशन पहुंच जानी चाहिए भैया इंडिया के हर एक कोने तक कि यहाँ पर क्लास ट्वेल्थ पढ़ाई जाती है भैया और एकदम फ्री, कोई पैसा नहीं, विद कंटेंट, विद पीडीएफ आपको दी जाती है, with live classes, with mock test, with live questions आपके लिए होते हैं। और बेस्ट क्वेश्चन उठा के देख लेना एक बार, अगर आपने थ्योरी और क्वेश्चंस मेरे साथ किए हैं तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि कोई क्वेश्चन आपसे ना बने। विद कॉन्सेप्ट के साथ मैं आपको चीजें बताती हूँ, अगर कोई कमी है तो आप कमेंट कीजिए कि यहाँ पर हमें कमी लगती है, तो हम अपनी कमी को सुधारेंगे, ठीक है। तो चलिए, तो यहाँ पर सभी आ जाइए, बहुत बेहतरीन, क्या बात है। फाहद खान, नरेंद्र कुमार, आयुष तिवारी, छवि सिंह। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 14 देखेंगे, जहां पर हमने खत्म किया था वहीं से हम शुरुआत करेंगे। तो एक अच्छे विचार के साथ कि अगर हम ठान लें अगर हम जीवन में ठान लें कि हमें कुछ बनना है, एक बार अगर आप सोच लो ना भाई मुझे वो करना है, तो इसका मतलब कि करना ही है, सवाल ही नहीं पैदा होता। कोई भी आपके सामने आ जाए, कोई भी कितना ताकतवर हो, कोई कितना भी बड़ा हो, लेकिन अगर आपके पास मेहनत की ताकत है, अगर आपके पास कोशिश की ताकत है, मेहनत करते हो आप अपनी जीवन में, आप तैयारी कर रहे हो ढंग से, तरीके से, एक ऑनेस्ट तरीके से चल रहे हो, याद रखना जो मेहनत एकदम ऑनेस्टी के साथ करते हैं, अपना परिश्रम एकदम ऑनेस्टी के साथ, जो कहने का मतलब ये है कि जो जो भी आप काम कर रहे हो उसके पीछे का जो कारण होना चाहिए वो एक अच्छा कारण होना चाहिए कि हमें कुछ करना है, सबके लिए करना है, अपने लिए, अपने आप को कहीं तक पहुंचाना है, ठीक है। तो भैया वो का, काम जरूर कामयाब होता है, सक्सेसफुल होता है जब आप अच्छे से मेहनत करते हो। और जो मेहनत करते हैं याद रखना वो जीवन में कभी हारते नहीं है, कभी डरते नहीं है, कभी नीचे भी नहीं झुकते। चलिए इसी के साथ क्लास की शुरुआत करेंगे। क्वेश्चन नंबर 14 आप सभी देखेंगे, जर्म पोर का क्या कार्य है? तो first option emergence of radicle, second option absorption of water for seed germination, third option initiation of pollen tube और fourth option release of male gamete. जल्दी से आंसर दीजिए क्या हो जाएगा। दिशा ठाकुर, रविकांत कुमार, आशीष पांडे, कुसुम रैकवार, अवन किशन, जल्दी से आंसर देंगे। संजू पाल, उत्तर दीजिए क्या हो जाएगा। First option emergence of radicle. Germ pore होता क्या है? आपका जो पॉलन ग्रेन परागकण होता है, इसके आउटर मोस्ट सबसे बाहरी परत को बाह्यचोल और एक्साइन लेयर बोला जाता है। क्या बोला जाता है? एक्साइन। ये जो एक्साइन होती है वो किससे बनी होती है? स्पोरोपोलेनिन से बनी होती है। किससे बनी होती है? स्पोरोपोलेनिन से बनी होती है। और जो अंदर वाली लेयर होती है, मतलब अंदर वाली इनर लेयर, उसको अंतःचोल और इंग्लिश में एंटाइन बोला जाता है। मैंने आपको पहले बताया हुआ है जो हमने थ्योरी की थी कि आपकी जो एक्साइन की लेयर है ये कंटिन्यूस नहीं होती, मतलब कंप्लीटली भैया कवर नहीं करेगी, कहीं कहीं पर ये ना स्पेस छोड़ देती है। कहने का मतलब मतलब यहाँ पर एक स्पेस छोड़ दिया, यहाँ पर एक स्पेस छोड़ दिया, इस प्रकार देखिए ये छोटा सा स्पेस छोड़ दिया, यहाँ पर भैया एक्साइन एब्सेंट है, यहाँ पर भी एक्साइन नहीं है। और ये जो स्पेस बनता है, ये गोल गोल सा स्पेस जो बनता है, खाली स्पेस, जहां पर यहाँ इस जगह पर, इस जगह को सबसे पहले तो ध्यान, इसको अपने ध्यान रख लीजिए, इसको जर्म पोर बोला जाता है। और इस जगह पे जो आपका स्पोरोपोलेनिन होता है वो एब्सेंट होता है। स्पोरोपोलेनिन क्या होता है? स्पोरोपोलेनिन सबसे हार्डेस्ट ऑर्गेनिक मैटर है, हार्डेस्ट ऑर्गेनिक मैटर है जो टूटता नहीं है, ना तो किसी ताप से, ना तो किसी टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर से, ना तो अगर कोई आप इसको हाई मतलब बहुत ही कंसंट्रेटेड एसिड दे दो तब भी नहीं जलेगा, चाहे आप इसको बेसिक दे दो तब भी ये कुछ खराब नहीं होगा। कहने का मतलब ये स्पोरोपोलेनिन की लेयर आपके परागकण, आपके पॉलन ग्रेन को प्रोटेक्ट करती है एक्सट्रीम कंडीशन से, ठीक है, एक्सट्रीम वातावरण से इसको बचाती है, प्रोटेक्ट करती है। इस पोर्स को जर्म पोर बोलते हैं और इसका आंसर क्या होगा? नरेंद्र कुमार का सी ऑप्शन आ चुका है, ठीक है जी बेटा। छवि सिंह, कुसुम रैकवार, ओके बेटा ओके, ए ऑप्शन दे रहे भैया, ए ऑप्शन कैसे हो जाएगा छवि कुमार? मूलांक का इमरजेंस ऑफ रेडिकल, रेडिकल कहाँ होता है? रेडिकल तो भैया हमारे एम्ब्रियो, अभी तो ये पॉलन ग्रेन की बात हो रही है, परागकण, परागकण कहाँ बनता है? ये pollen grain male reproductive organ जो कि एंथर है, परागकोश, उसमें बनता है आपका पॉलन ग्रेन। याद आया नहीं आया? जो आपका माइक्रोस्पोर मदर सेल्स होता है, लघु पराग कोशिका, लघु पराग कोशिका, लघु पराग मातृ कोशिका, पॉलन मदर सेल, वो आपकी मियोसिस जाती है अर्धसूत्री विभाजन के बाद चार सेल्स बनाती है और ये चार सेल्स आपस में जुड़े होते हैं जिनको टेट्राड बोला जाता है, चतुष्क माइक्रोस्पोर, टेट्राड माइक्रोस्पोर बोला जाता है। जब ये माइक्रोस्पोर, ये लघु बीजाणु एक दूसरे से अलग होते हैं तब इनको पॉलन ग्रेन बोला जाता है और यही पॉलन ग्रेन रिलीज हो जाते हैं पॉलिनेशन और परागण करने के लिए और वर्तिकाग्र के ऊपर और स्टिग्मा के ऊपर गिरते हैं और वहां पर जर्मिनेट करते हैं, वहां पर अंकुरित होते हैं। तो इनमें से जो इनका एक दो सेल्स होते हैं ना आपके पॉलन ग्रेन के अंदर, एक होता है वेजिटेटिव सेल और एक होता है जनरेटिव सेल। वेजिटेटिव सेल बड़ा होता है और जनरेटिव सेल छोटा होता है। ये जनरेटिव सेल क्या करता है? विभाजन जाता है, डिवाइड करता है। कैसा विभाजन जाता है? समसूत्री विभाजन जाता है। कैसा विभाजन? समसूत्री और माइटोटिक डिवीजन। माइटोटिक डिवीजन जाने के बाद भैया यहाँ पर ये दो सेल्स बनाता है, ये सेल्स ये न्यूक्लियस डिवाइड कर चुका है, ध्यान रखना। तो दो न्यूक्लियस बन चुके हैं, ये एक मेल गैमीट है, ये दूसरा मेल गैमीट है, और जो आगे निषेचन और फर्टिलाइजेशन करेगा। समझ में आया? आंसर क्या होगा? बहुत बेहतरीन आंसर दे रहे हैं आप सभी। Third option is the right answer. पराग नली की शुरुआत और इनिशिएशन ऑफ पॉलन ट्यूब। भैया आपकी जो इंटाइन अंदर वाली लेयर है ये क्या बनाती है? अंदर वाली लेयर आपकी क्या बनाती है? पॉलन ट्यूब बनाती है और पराग नली बनाती है और ये पराग नली जर्म पोर के द्वारा बाहर निकलते हैं। जर्म पोर के द्वारा आपकी ये जो पराग नली है पॉलन ट्यूब बाहर निकलती है, क्योंकि यहाँ पर क्योंकि स्पोरोपोलेनिन भैया टूटने वाली रही है, इसलिए जहां पर जगह छोड़ देती है उसको जर्म पोर बोलते हैं, जहां से आपका पॉलन ट्यूब बाहर निकलता है। क्वेश्चन नंबर 15 देखेंगे इसी के साथ। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 क्लियर हुआ सभी को, बहुत बेहतरीन। अगर क्वेश्चन नंबर 14 क्लियर है तो अब क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, Which one of the following statement is wrong? आपको बताना है कि निम्नलिखित में से दिया हुआ कौन सा कथन गलत है। फर्स्ट ऑप्शन है, जब पराग दो कोशिका अवस्था में बहाया जाता है तो दोहरा निषेचन नहीं होता है। When pollen is shed at two celled stage double fertilization does not take place, ये बताना है। सेकंड बोला है vegetative cell is larger than the generative cell. अभी पीछे वाले क्वेश्चन में अगर आपने ध्यान से सुना हो तो पीछे वाले क्वेश्चन में मैंने अभी बताया, नैन्सी पाठक सही है, बहुत बेहतरीन बात है। अभी पीछे वाले क्वेश्चन में बताया कि भैया जो वेजिटेटिव सेल होते हैं, कायिक कोशिका होती है, वो जनरेटिव सेल से बड़ी होती है। ये होती का है? आपकी परागकण के अंदर, पॉलन ग्रेन के अंदर दो सेल्स होती हैं, एक बड़ी वाली वेजिटेटिव, छोटी वाली आपकी जनक कोशिका जनरेटिव सेल। यही जनरेटिव सेल, ध्यान दीजिए, ये आपका पॉलन ग्रेन है, दिखाई दे रहा है यहाँ पर, ये पॉलन ग्रेन में आपका जनरेटिव सेल है और ये वेजिटेटिव। यही जनरेटिव सेल डिवाइड करके दो मेल गैमीट नर युग्मक बनाता है और आपका सेकंड ऑप्शन एकदम गलत है। बोला है ना which one of the following statement is wrong, तो ये भैया ये तो सही है, सॉरी सेकंड स्टेटमेंट तो सही है, अब आपको गलत ढूंढनी है। थर्ड पढ़िए, pollen grain in some plants remain viable for months. Pollen grain भैया कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जिसमें मंथ तक जीवित रहते हैं, बिल्कुल रहते हैं, हमने पढ़े थे एग्जाम्पल थ्योरी में, बहुत बेहतरीन, तो ये भी आपका एकदम सही है। फोर्थ कह रहा है intine is made up of cellulose and pectin, तो ये भी सही है भैया, ये तीनों सही है, तो बचा कौन सा? फर्स्ट ऑप्शन, तो यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। आंसर क्या दे रहे हैं? बी ऑप्शन कैसे हो जाएगा भैया? एक थिंक वन ही होगा। अमन किशन बहुत बढ़िया, आयुष तिवारी बहुत बढ़िया। आ, गलत आंसर कैसे दे रहे हो भैया? बी कैसे हो जाएगा इसका? बी तो भैया सही है, उसने रॉन्ग स्टेटमेंट पता लगाने के लिए बोला है, इसने बोला है कि भैया फर्स्ट ऑप्शन में उसने कहा है, चलिए जरा एक बार ऑप्शन को पढ़िए, when pollen is shed at two celled stage, what is two celled stage? यहां पर देखिए डायग्राम में आपको बताती हूँ, आपके परागकोश और एंथर के ऊपर ये क्या है? This is male reproductive part, नर जनन अंग है जिसको पुंकेसर कहा जाता है, इसको पुंकेसर कहा जाता है और इंग्लिश में इसको स्टेमन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? स्टेमन। और ये इसका क्या है? परागकोश। यहाँ पर क्या बनता है? यहाँ पर बनते हैं पॉलन ग्रेन जिसको परागकण बोलते हैं। यही परागकण आपके इस परागकण के अंदर जनरेटिव सेल भी है और इसके अंदर आपकी वेजिटेटिव सेल है। जनरेटिव सेल को क्या जनन कोशिका बोलते हैं और वेजिटेटिव सेल को क्या बोलते हैं, जल्दी से बताएंगे। वेजिटेटिव सेल को कायिक कोशिका बोलते हैं। अभी बात हो चुकी है इसके बारे में, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। मतलब अब आपको इतनी बात क्लियर होनी चाहिए कि भैया मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को पुंकेसर स्टेमन बोलते हैं, उसके ऊपर वाले प्लेटफॉर्म को परागकोश एंथर बोलते हैं और नीचे उसका फिलामेंट और डंडा होता है, तंतु भी इसको बोलते हैं। परागकोश के अंदर हमारा पोलन ग्रेन बनता है। ये पोलन ग्रेन में दो सेल्स होते हैं, वेजिटेटिव और जनरेटिव सेल। 80% जो एंजियोस्पर्मिक प्लांट होते हैं उसमें ये क्या है, दो सेल है ना, तो हम बोला जाता है दो चरण कोशिका, हम इसको बोलते हैं दो चरण कोशिका। लेकिन ये कितने में होता है, ये 80% एंजियोस्पर्मिक जो प्लांट होते हैं उसमें दो चरण कोशिका बनती है। तो आप बोलेंगे भैया ये बची हुई का क्या हुआ, 20% क्यों छोड़ दी मैम आपने? तो यहाँ देखिए जो 20% आपके पॉलन ग्रेन होते हैं ना, जो आपके परागकोश के ऊपर होते हैं, उनमें ये जो जनरेटिव सेल है ये डिवाइड करके दो मेल गैमीट बना देता है। तो ये भैया एक वेजिटेटिव सेल हो गई आपकी कायिक कोशिका, ये एक नर युग्मक हो गया, ये दूसरा नर युग्मक हो गया। तो कितनी सेल हो गई यहाँ पर, 1 2 3, तो यहाँ पर 3 सेल्ड स्टेज हो गई। तो बोला जाता है 20% में आपका 3 सेल्ड स्टेज में पॉलन ग्रेन रिलीज होता है। क्वेश्चन में बोला है कि भैया जब आपका परागकण दो सेल स्टेज में शेड होता है, झड़ता है, परागकण आपके परागकोश से निकलते हैं, वर्तिकाग्र के ऊपर पड़ते हैं, तो बोला है यहाँ पर निषेचन नहीं होता है। ऐसा होता है क्या भैया? अगर ये टू सेल्ड स्टेज में निकलेगा तो क्या इसमें निषेचन नहीं होगा? तो ये तो एकदम गलत कह रहा है, क्योंकि भैया शेड होने के बाद वर्तिकाग्र के ऊपर पड़ने के बाद जनरेटिव सेल अपने आप को डिवाइड करती है। ऐसा थोड़ी कि भैया यहीं डिवाइड करती है, वो तो सिर्फ 20% में होता है। 80% पॉलन ग्रेन अपने वर्तिकाग्र के ऊपर पड़ने के बाद भैया किसमें डिवाइड करती है, किसमें डिवाइड करती है, दो नर युग्मक और मेल गैमीट में डिवाइड करती है। और यहीं से जब पॉलन ट्यूब बनता है, यहीं से आपकी जब पॉलन ट्यूब बनती है, अगर यहाँ पर एम्ब्रियो सैक है, होता ही है, है ना, भ्रूण कोश, जिसमें पॉलन ट्यूब एंटर करती है और जिसके अंदर दो नर युग्मक यहाँ पर घुसते हैं, एक एग के साथ फ्यूज करता है और एक पोलन न्यूक्लियाई, दो पोलर न्यूक्लियाई के साथ। बात समझ में आई, बात क्लियर हुई सभी को? यहां तक सभी को क्लियर है? मुनीता मीना, कुसुम रैकवार, छवि सिंह, जल्दी से बताइए। नैन्सी पाठक, इतनी बात क्लियर है आप सभी को? सवा फिरदौस, बहुत बेहतरीन। अगर बात यहां तक क्लियर है आंसर को मार्क कर लेना। First option is the right answer. ये स्टेटमेंट एकदम सही है, लेकिन ऑप्शन के हिसाब से बेटा ये स्टेटमेंट ऑप्शन में जो क्वेश्चन में जो पूछा है उसके हिसाब से ये स्टेटमेंट गलत है क्वेश्चन के हिसाब से, वैसे सही है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 देखिए, अंडाशय वाले पौधे जिनमें केवल एक या कुछ बीजांड होते हैं आमतौर पर किसके द्वारा परागित होते हैं? मैंने आप सभी को अलग-अलग परागण के साधन होते हैं। कोई पॉलिनेशन भैया सभी में अलग-अलग पॉलिनेटिंग एजेंट है। जरा बात करते हैं पॉलिनेशन को करवाने के लिए क्या चाहिए, परागण को करवाने के लिए क्या चाहिए, कोई मुझे बताएगा? परागण को करवाने के लिए परागण कारक चाहिए और कारक चाहिए, नॉट कारण, कारक, ठीक है। और जिसको इंग्लिश में बोलते हैं पॉलीनेटिंग एजेंट चाहिए हमें। क्या चाहिए? पॉलीनेटिंग एजेंट, ठीक है। ये पॉलीनेटिंग एजेंट हवा भी हो सकती है, जब हवा के द्वारा होता है तो इसको एनीमोफिली बोला जाता है। ये वाटर के द्वारा भी हो सकती है, जब पानी के द्वारा होती है तो इसको हाइड्रोफिली बोला जाता है। ये सारों के करेक्टर्स मैं आपको लिखवा चुकी हूँ, थ्योरी पढ़ लेना पीछे जाके, अब इसकी डिटेल नहीं लिखवाऊंगी मैं आपको, ठीक है। डिटेल लिखवाया तो बहुत समय लग जाएगा, पीछे जाके थ्योरी पढ़ लेना। पॉलिनेशन, पॉलिनेटिंग एजेंट, सारा टॉपिक लिखा हुआ है थंबनेल के ऊपर, जाओगे प्लेलिस्ट में ढूंढोगे, वीडियोस में देखोगे तो आपको सारा मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए, हवा के द्वारा, वाटर के द्वारा और जो कीट के द्वारा होते हैं, मतलब इंसेक्ट्स के द्वारा होते हैं, उनको बोला जाता है एंटेमोफिली। क्या बोला जाता है? एंटेमोफिली। दो जो बैट्स के द्वारा, बैट चमगादड़ के द्वारा होता है, उसको बोला जाता है चिरोपेट्रोफिली। जो आपके बर्ड्स के द्वारा होते हैं उसको बोला जाता है ऑरिंथोफिली। ध्यान रखना, मैंने आपको थोड़ी बहुत बात बताई है। अब आपको बताना है कि जिन प्लांट की ओवरीज के अंदर, जिन प्लांट्स के पादप के अंडाशय के अंदर सिर्फ एक बीजांड होता है, एक ओव्यूल होता है, या फिर एक से ज्यादा दो हो सकते हैं, तो बोला यार जनरली पॉलिनेटेड बाय, किसके द्वारा उनका परागण और पॉलिनेशन होता है? जल्दी से उत्तर दीजिए। बीज के द्वारा, मधुमक्खी के द्वारा, तितलियों के द्वारा, बर्ड्स के द्वारा या फिर विंड के द्वारा। आंसर दीजिए। बेहतरीन आंसर सभी का आ रहा। आयुष तिवारी, छवि सिंह, यूनिक। क्या क्लास में चार पांच बच्चे हैं जो आंसर देंगे? सिर्फ इतने ही बच्चों को आते हैं, इतने सारे बच्चों में से आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर सिर्फ चार पांच बच्चे दे रहे हैं। आयुष तिवारी, दिशा ठाकुर, नीलम राजक, मुनीता मीना, यूनिक गेमर, और कोई बच्चा? पांच बच्चे हुए हैं अभी तक। नरे अच्छा नीलम राजक, कुमारी संजू, अरुण कुमार भैया आठ बच्चे हो गए हैं, अनु कुमारी नौ बच्चे, कुसुम रैकवार दस, ठीक है दस बच्चों ने अभी तक आंसर दिया है। सबा फिरदौस ग्यारह, भैया बहुत बढ़िया। और कोई बच्चा? सिर्फ ग्यारह बच्चों को इसका आंसर आता है और क्लास में कोई नहीं है जिसको इसका आंसर आता है। चलिए बेहतरीन। विवेक पांडे भी आए हैं, बारह बच्चे हो गए भैया, बेहतरीन। शिवम यादव भी आए हैं, तेरह बच्चे। आश-, आशीष पांडे, क्या बात है, मतलब धीरे धीरे आपका बढ़ रहा है काम, मतलब धीरे धीरे आपको समझ में आ रही है चीजें, तो ये तो बहुत बेहतरीन है। जब आपका आंसर सही होने लग जाए ना, इसका मतलब आप सही जा रहे हो। तो फोर्थ ऑप्शन इसका सही उत्तर है। याद रखना, जिसकी ओवरी में एक ओव्यूल होता है वो विंड पॉलिनेटेड होता है। ये आपके नीट का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। इसके अलावा और भी कई सारे करेक्टर्स होते हैं। फेदरी स्टिग्मा होता है, स्टिग्मा फेदरी होता है, फेदरी जिसके बाल निकले हुए होते हैं। आपका जो एंथर होता है वो एक्सपोज्ड होता है, इस तरीके से ऐसे बाहर इस तरीके से एक्सपोज्ड होता है। फेदरी स्टिग्मा होता है। और जो पॉलन ग्रेन होता है वो नॉन स्टिकी होता है, खुश्क होता है। खुश्क मतलब नॉन स्टिकी, चिपचिपाहट नहीं होगी, नॉन स्टिकी है। तो ये सब करेक्टर्स होते हैं उन प्लांट के जो आपके, अ, विंड पॉलिनेटेड प्लांट है, जो हवा के द्वारा परागण करेंगे। ठीक है बेटा, समझ में आई बात। चलिए नैन्सी पाठक हो गए हैं भैया, पंद्रह सोलह बच्चे हो गए हैं। चलिए बहुत ही शानदार, लेकिन अभी भी कम है, जितने जुड़े हैं उसमें से तो काफी कम है जिन बच्चों ने आंसर दिया है। तो हवा इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, नाभिकीय बहुभ्रूणता किसकी प्रजातियों में सूचित की जाती है? Nucellus polyembryony is reported in species of brassica में, सिट्रस में, सिट्रस जो खट्टे फल होते हैं इनको सिट्रस बोला जाता है। गॉसिपियम क्या है? ये आपके कॉटन का बोटेनिकल नाम है गॉसिपियम, ध्यान रखना, कॉटन कपास का पौधा होता है ना, सॉरी सॉरी कॉटन, ठीक है, ध्यान रखना। ट्रिटिकम, ट्रिटिकम एस्टिवियम जो आपके वीट का बोटेनिकल नेम है, ध्यान रखिएगा। जल्दी से बताइए, ब्रासिका आपके सरसों का नाम है, सिट्रस आपके खट्टे फूल, जो, जो जितने भी खट्टे फल होते हैं उनको सिट्रस, अ, प्लांट और सिट्रस फ्रूट बोला जाता है, खट्टे फल। गॉसिपियम आपके कॉटन क्या नाम है, ध्यान रखना। उसके बाद ट्रिटिकम एस्टिवियम आपके वीट का बोटेनिकल नेम है, जल्दी से बताइए किसमें होता है। न्यूसेलस पॉलीएम्ब्रियोनी किसमें होती है? आशीष पांडे अभी भी डी देंगे क्या? छवि सिंह बेहतरीन आंसर दे रहे हैं भैया, छवि सिंह। जल्दी से और बच्चे कहाँ हैं भैया सही उत्तर देने वाले? नताशा अभी भी डी दे रहे हैं। अच्छा, न्यूसेलस पॉलीएम्ब्रियोनी क्या होता है पहले तो यही बता दीजिए। पॉलीएम्ब्रियोनी मतलब क्या होता है? मोर देन, पॉली मतलब बहुत सारे, पॉली मतलब बहु, एम्ब्रियो मतलब एम्ब्रियो मतलब किसकी बात की है? भ्रूण की बात की है। जब एक से ज्यादा भ्रूण होते हैं तो उसको पॉली एम्ब्रियोनी और बहु भ्रूणता भी बोलते हैं हिंदी में, है ना। ये जो आपके भ्रूण बनते हैं, ये आपके जो आपका एग सेल होता है, जब आ-, जो आपका एग सेल होता है उसके द्वारा तो एम्ब्रियो बनता ही बनता है, है ना। आप सभी को पता है एग सेल नर आपके नर युग्मक के साथ निषेचन करने के बाद युग्मनज बनाता है जाइगोट, और जाइगोट से एम्ब्रियो बनता है। लेकिन अगर एम्ब्रियो आपकी एग सेल से ना बनके किसी और कोशिकाओं से बन जाए, जो आपकी सोमैटिक सेल है, जैसे कि ओव्यूल्स का इंटेगुमेंट्स के साथ, भैया जो आपकी ओव्यूल होता है ना, ओवरी के अंदर जो ओव्यूल है, इसकी इंटेगुमेंट के साथ भी बन सकता है आपका एम्ब्रियो। इसकी कुछ कोशिका हो सकती है ना इंटेगुमेंट की, जो आपका एम्ब्रियो बना दे, इसको बोला जाता है इंटेगुमेंट्री, इसको बोला जाता है इंटेगुमेंट्री पॉलीएम्ब्रियोनी, ध्यान रखना। अगर इसकी न्यूसेलस सेल, मान लीजिए न्यूसेलस सेल का मन किया भैया मैं भी एम्ब्रियो बनाऊंगी, तो अगर ये भी बना दे तो इसको बोला जाता है न्यूसेलर पॉलीएम्ब्रियोनी। क्या बोला जाता है? न्यूसेलस पॉलीएम्ब्रियोनी बोला जाता है। और इंटेगुमेंट वाला जो एम्ब्रियो बनेगा भैया, ये कैसा एम्ब्रियो बनेगा? एकदम एग्जैक्टली सिमिलर होगा जो प्लांट होगा, क्योंकि यहाँ पर कोई भी मियोसिस नहीं हुई है, अर्धसूत्री विभाजन नहीं हुई है, डायरेक्ट माइटोसिस, डायरेक्ट समसूत्री विभाजन के बाद आपका ये एम्ब्रियो और आपका ये भ्रूण बन गया है। समझ में आई बात? मैंने बोला आपकी पॉलीएम्ब्रियोनी मतलब एक से ज्यादा एम्ब्रियो। जब इंटेगुमेंट्री पॉलीएम्ब्रियोनी का क्या मतलब है? जो आपकी ओव्यूल है, बीजांड है, उसके जो अध्यावरण और इंटेगुमेंट होते हैं, जब उसमें से कुछ सेल्स माइटोसिस के द्वारा एम्ब्रियो बना देती है तो उसको बोला जाता है पॉली इंटेगुमेंट्री पॉलीएम्ब्रियोनी। अगर आपकी अगर आपकी न्यूसेलस की सेल मॉडिफाई हो जाए और एम्ब्रियो बना दे तो उसको बोला जाता है न्यूसेलस एम्ब्रियोनी। तो किसमें होता है? तो ध्यान रखना सिट्रस में होता है, जो खट्टे फल होते हैं ना उनमें आपका न्यूसेलस पॉलीएम्ब्रियोनी होता है। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, फिलीफॉर्म उपकरण किसकी विशेषता है? Filiform apparatus is a characteristic feature of, जल्दी से बताइए फिलीफॉर्म एपरेटस किसकी विशेषता है? जल्दी से आंसर देंगे आप सभी मुझे। फिलीफॉर्म एपरेटस किसकी विशेषता है? जाइगोट की, युग्मनज की है, सस्पेंसर सेल की है, या फिर एग की है, या फिर सिनर्जिड की है? तो जल्दी से उत्तर दीजिए। आयुष तिवारी समझ में आ गया भैया, बी आंसर हो गया उसका, वो तो खत्म हो गई ना बात। अभी तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए, क्या होगा जल्दी से आ जाइए भैया, क्या होगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए आप सभी। अब जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप सभी आ जाएंगे। अब वाह क्या बात है, जल्दी से सभी बताएंगे भैया ये क्वेश्चन तो बड़ा इजी है, इससे इजी, इससे टुच्चा क्वेश्चन मैंने अपनी लाइफ में कभी नहीं देखा। तो जल्दी से आंसर दे दीजिए भैया, क्या होगा इसका आंसर। आपकी जो फिलीफॉर्म अपरेटस है इसको हिंदी में तंतु रूप समुच्चय भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है लिखेंगे। ये आपका क्या है, एम्ब्रियो सैक है। एम्ब्रियो सैक की ये बड़ी बड़ी क्या होती है, सिनर्जिड सेल्स। बीच में क्या होती है, दो पोलर न्यूक्लियाई जो एक सेल वॉल से सराउंड है। यहाँ पर तीन सेल्स होती हैं जिनको एंटीपोडल सेल, और ये आपकी एग सेल है। और इस, इसमें बीच में यहाँ पर बहुत ही बड़ी सी एक एग सेल होती है, आपका अंडा होता है। क्या होता है यहाँ पर आपका एक अंडा होता है जिसको एग सेल बोला जाता है, जिससे हमें बहुत ज्यादा काम रहता है भैया, जिससे हमारा एम्ब्रियो बनता है। आपकी सिनर्जिड सेल्स के पास, आपकी सिनर्जिड सेल्स के पास यहाँ पर इस तरीके से उंगलियों जैसी संरचना होती है जिसको फिलीफॉर्म किससे जुड़ी हुई है, आपके सिनर्जिड सेल से जुड़ी हुई है। तो आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन। आपकी जो सिनर्जिड सेल्स हैं जिसको कायक कोशिका बोला जाता है, और ये जो फिलीफॉर्म एपरेटस है इसको हिंदी में बोला जाता है, अभी लिख रही हूँ, हिंदी में इसको बोला जाता है तंतु रूप समुच्चय। यहाँ पर हिंदी में तंतु रूप समुच्चय लिख लेना, तंतु रूप समुच्चय बोला जाता है, ध्यान रखना, तंतु रूप समुच्चय बोला जाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। ये कायिक कोशिका है, ये ध्रुवीय केंद्रक है दोनों के दोनों, एक बार लेवल कर देती हूँ आप सभी के लिए। ये ध्रुवीय केंद्रक है आपके, और वो क्या है आपका एंटीपोडल सेल। ये तीन जो सेल्स होते हैं दे आर एंटीपोडल सेल्स, ठीक है। इनको प्रतिवस्यांत भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है हिंदी में? प्रतिवसांत भी बोला जाता है, और इंग्लिश में हम इसको एंटीपोडल सेल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं इंग्लिश में हम इसको? एंटीपोडल सेल्स। तीन एंटीपोडल सेल्स होते हैं, एक पोलर न्यूक्लियाई होता है, दो सिनर्जिड सेल्स होते हैं, एक एग सेल्स होता है। तो ये जो सेल्स बनते हैं वो सेवन सेल अगर गिनोगे तो सात सेल हैं इसमें, और एट न्यूक्लिएट कंडीशन भी आपके एम्ब्रियो सैक को बोला जाता है। इसको याद रखना, ये कई बार पूछा जाता है और बोर्ड के पेपर में भी आपको पांच या सात मार्क्स का पूछा जाता है कि भैया डबल फर्टिलाइजेशन एक्सप्लेन करो, या फिर इनडायरेक्टली क्वेश्चन पूछेगा कि सेवन सेल्ड एट न्यूक्लिएट कंडीशन का क्या मतलब है। तो आपको पूरा का पूरा डबल फर्टिलाइजेशन समझाओगे, उसके बाद कैसे एम्ब्रियो सैक बनता है ये बताओगे। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर हो जाएगा fourth option is the right answer.
चलिए क्वेश्चन नंबर 18 देख, 19 देखिए। क्वेश्चन नंबर 18 आपने बेहतरीन दिया है। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, किसी पौधे की जड़ों की नोक वाली कोशिकाओं में 42 गुणसूत्र वाले एल्यूरोन कोशिकाओं के गुणसूत्रों की संख्या कितनी होगी? जरा दोबारा से क्वेश्चन पढ़ते हैं, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन आप सभी के लिए, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है ये। तो जल्दी से एक बार क्वेश्चन को पढ़िए। What would be the number of chromosome, गुण सूत्रों का नंबर पूछा है आपसे, ऑफ the aleurone sales. जो एल्यूरोन सेल्स होते हैं, अब ये एल्यूरोन सेल्स क्या होती है जरा इसके बारे में भी देखेंगे। तो जिसको पता है वो तो बहुत ही बेहतरीन है, वो जल्दी से आंसर निकालेगा मेरा, और मैं इसको आपको बताऊंगी। अभी फिलहाल क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं पहले। Of a plant with 42 chromosome in in its root tip cell. तो जल्दी से बताइए, रूट टिप सेल जो आपकी मूल की कोशिकाएं हैं, बोले उसमें जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम है वो 42 है। तो आपकी जो रूट्स हैं ये कौन सी सेल्स होंगी पहले तो ये बता दीजिए। These are somatic cells, ये आपके सोमैटिक सेल्स हैं। इन सोमैटिक सेल्स के अंदर हमें पता है कि हमारा जो प्लांट है, हमारा जो प्लांट है जिसे हम अपनी बात भी करते हैं तो वी आर डीप्लॉइड, हम द्विगुणित जीव हैं, हमारे में डीप्लॉइड क्रोमोसोम है, मतलब हर एक गुणसूत्र दो दो के जोड़े में है, इसलिए बोला जाता है द्विगुणित। डाई मतलब दो, हमारे हर एक क्रोमोसोम, हमारे हर एक गुणसूत्र दो दो के जोड़े में होते हैं, इसलिए बोला जाता है द्विगुणित और डीप्लॉइड बोला जाता है। ध्यान रखना, हमारी सेल को बोला जाता है डीप्लॉइड और द्विगुणित। क्यों? क्योंकि हर क्रोमोसोम दो दो के जोड़े में होते हैं, 46 क्रोमोसोम होते हैं और हम बोलते हैं 23 पेयर होते हैं। इसका मतलब क्या है कि दो दो के जोड़े में है। सारा का सारा सेट की बात कर रही हूँ, टोटल सेट कंप्लीट, ये जो सेट है क्रोमोसोम का 46 वाला, ये दो दो के जोड़े में होता है। तब हम बोलते हैं कि भैया 23 पेयर्स हैं, 23 पेयर्स और 23 जोड़े हैं, मतलब हमारा सेल डीप्लॉइड, हमारा, मैं अपनी बात कर रही हूँ। वैसे ही प्लांट आपके डीप्लॉइड होते हैं, मतलब प्लांट की हर एक कोशिका में, हर एक कोशिका में डीप्लॉइड होता है, ये आप सभी को पता है। लेकिन जिनमें मियोटिक डिवीजन होता है, जहां पर मियोसिस होता है, जैसे कि आपकी एम्ब्रियो सैक, आपकी एम्ब्रियो सैक बनती है आफ्टर मियोसिस। आपका जो भ्रूण कोश बनता है वो आपका किसके बाद बनता है? मियोसिस और अर्धसूत्री विभाजन के बाद बनता है। तो अर्धसूत्री विभाजन के बाद जो नंबर ऑफ क्रोमोसोम है वो हाफ हो जाते हैं। जो भैया दो दो के जोड़े में थे वो अब आधे हो जाते हैं, मतलब ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री, मतलब कि हैप्लॉइड हो जाएगा। वैसे तो ये तो मैंने आपको एग्जैक्ट 46 दे दिया, पर अलग अलग क्रोमोसोम का नंबर होता है। मेरे में 46 है, हो सकता है प्लांट में 48 हो, हो सकता है 24 हो। तो इसका मैं कोई एग्जैक्ट नंबर आपको, सिर्फ मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पे समझा रही हूँ कि बाय चांस प्लांट में भी 46 क्रोमोसोम है। तो अर्धसूत्री विभाजन के बाद जो एम्ब्रियो सैक बनेगा उसकी हर एक कोशिका, जो उसकी हर एक सेल बनेगी, जो हम सिनर्जिड सेल बोलते हैं, एग सेल बोलते हैं, पोलर न्यूक्लियाई बोलते हैं, इन सब न्यूक्लियस, इन सब सेल्स में कितने, क्या गुण, आ, क्या सूत्र गुणता होगी? हैप्लॉइड होंगे। They all are haploid. जो भी मियोसिस के बाद बनते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं। और ये सिर्फ मियोसिस होती किसमें है? आपके रिप्रोडक्टिव सेल्स में होती है। वो सेल्स जो जनन जाएंगी, जो प्रजनन जाएंगी, सिर्फ उन सेल्स में आपकी मियोसिस होती है, अर्धसूत्री विभाजन होती है और वहीं पर हाफ होते हैं। लेकिन ये तो सोमैटिक सेल है ना, ये तो प्रजनन नहीं जाएगी। क्या टिप सेल आपकी प्रजनन जाएगी? नहीं जाएगी। इसका मतलब ये है कि यहां पर जो डिप्लॉइड का नंबर है वो कितना है? 42 है। 42 दे रखा है ना, देखिए 42 दे रखा है। तो डिप्लॉइड सेल ये क्या है? एक डिप्लॉइड सेल है। तो टोटल डिप्लॉइड सेल में कितने क्रोमोसोम है? 42 क्रोमोसोम है। अगर इसका हाफ भी मैं बोलूं तो हाफ कितना होगा? 21 होगा, लेकिन हमें हाफ की जरूरत नहीं है अभी। और ये एल्यूरोन सेल्स क्या होती है, कोई मुझे बताएगा? एल्यूरोन सेल्स क्या होती है, कोई मुझे बताएगा? बेहतरीन आंसर, कुछ कुछ बच्चों का बेहतरीन आंसर आ रहा है मुझे, लेकिन एक बार जिनको नहीं आता है वो ध्यान से समझ लीजिए। आपकी ये जो एल्यूरोन लेयर होती है और एल्यूरोन सेल्स, ये आपकी एंडोस्पर्म्स की सेल होती है। किसकी? आपका जो भ्रूण पोष होता है बेटा, भ्रूण पोष अलग है, इसको भ्रूण कोश से कंफ्यूज मत कीजिएगा। ये एंडोस्पर्म है। ये क्या है? एंडोस्पर्म, जो आपके डेवलपिंग एम्ब्रियो को, विकासशील भ्रूण को पोषण प्रदान करता है और न्यूट्रिशन प्रदान करता है। जो आपकी एंडोस्पर्म और भ्रूण पोष की जो आउटर मोस्ट लेयर है, जो भैया आपके एंडोस्पर्म को कवर करती है, ये जो सेल्स लेयर है, ये जो लेयर्स है, ये जो लेयर्स है, ये जो सेल्स है, ध्यान रखिएगा, इन सेल्स को, इन लेयर को बोला जाता है एल्यूनो, एल्यूरोन लेयर। क्या बोला जाता है? इसका नाम क्या है? एल्यूरोन लेयर इसका नाम है और इसकी कोशिका है भैया एल्यूरोन सेल्स। तो आपकी जो ये एल्यूरोन सेल्स हैं, इसका कितना हो जाएगा, इसमें कितने भैया बताइए फटाफट से, इसका प्लॉइडी लेवल कितना होता है?
एंडोस्पर्म का जितना प्लॉइडी लेवल होगा उतना ही प्लॉइडी लेवल आपका एल्यूरोन लेयर का भी होगा। तो इसका प्लॉइडी लेवल कितना होगा, थ्री एन होगा। तो भैया टू एन का फोर्टी टू है तो थ्री एन का कितना हो जाएगा, थ्री मल्टीप्लाई बाय भैया थ्री एन का कितना हो जाएगा, थ्री मल्टीप्लाई बाय आप क्या करोगे, फोर्टी टू करोगे। कहने का तो समझ में आया, ट्रिप्लॉइड हो जाएगा अब आपका सेल। भैया आपका एल्यूरोन सेल है, इसकी जो सूत्र गुणता, इसकी जो प्लॉइडी लेवल है वो कितना है, इसकी जो प्लॉइडी लेवल है वो थ्री एन है। इसका मतलब कि हमारा जो हैप्लॉइड नंबर है थ्री इंटू एन कर दो, थ्री इंटू एन कर दो, मतलब थ्री इंटू कितना हो जाएगा, थ्री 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 टू जा सिक्स, सिक्सटी थ्री आ गया। आंसर क्या होगा, सिक्सटी थ्री इसका सही उत्तर हो जाएगा। आंसर क्या होगा, ट्रिप्लॉइड सेल में कितना होगा, सिक्सटी थ्री होगा। चाहे आप यहां पर करके देख लो, ट्रिप्लॉइड सेल में कितना हो जाएगा, सिक्सटी थ्री होगा। बिल्कुल छवि सिंह बेहतरीन आंसर कर रहे हो। शिवानी प्रतीक आंसर को चेक करिए, समझ में आया मैंने क्या दिया, सिक्सटी थ्री इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही उत्तर हो जाएगा। समझ में आया, आपकी एंडोस्पर्म की सूत्र गुणता प्लॉइडी लेवल थ्री एन होता है, ट्रिप्लॉइड, ठीक है। आपकी diploid cell, diploid cell two N cell में फोर्टी टू क्रोमोसोम है, तो अगर ट्रिप्लॉइड हो गया तो कितना होगा भैया, इसका n निकाल लो ना यहाँ से, n कितना होगा 42 बाई टू कर लो तो कितना होगा, टू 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 जा फोर, टू वन जा टू, तो ट्वेंटी वन आ गया। कितना n हैप्लॉइड नंबर आ गया ट्वेंटी वन। तो यहाँ पर ये ट्रिप्लॉइड नंबर है ना, तो थ्री इंटू एन कर दो, n की वैल्यू क्या आई थी टू ट्वेंटी वन, तो थ्री इंटू ट्वेंटी वन करोगे तो कितना आ जाएगा, सिक्सटी थ्री तो आएगा, फोर्टी एट एटी फोर थोड़ी आ जाएगा। बात को समझ रहे हैं आप सभी या नहीं समझ रहे हैं? मेरा भी कुसुम रैकवार समझ में आया, मेरा रॉन्ग कोई बात नहीं मुनीता मीना, गलत है, लेकिन आप सीख गए क्योंकि नया क्वेश्चन था, नया कॉन्सेप्ट था। अब आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगा ये ट्रिप्लॉइड और डिप्लॉइड मतलब क्या होता है। चाहे आप अब आप अपने क्रोमोसोम को चाहे आप तीन तीन के जोड़े में करके देख लो, आपका आंसर यही आएगा। फोर्टी टू क्रोमोसोम थे ना ये फोर्टी, यहाँ देखिए मैं आपको एक और चीज से बड़े बेसिक से समझाती हूँ, थोड़ा सा लंबा मेथड है। हमने बोला फोर्टी टू क्रोमोसोम डिप्लॉइड है, कहने का मतलब कि भैया ये क्या है, दो दो के जोड़े में है। कितने क्रोमोसोम है, फोर्टी टू क्रोमोसोम है ऐसे। तो भैया मुझे ऐसे इक्कीस जोड़े बनाने पड़ेंगे और फोर्टी टू। अभी फिलहाल मैं आपको सिर्फ बना के दिखा रही हूँ। पहला जोड़ा मतलब one two three four five six seven eight nine ten. अगर मैं ले लेती हूँ आपको एग्जाम्पल के तौर पे मैं ले लेती हूँ कि भैया ये जो सेल है इसमें टेन क्या है आपके, टेन आपके क्रोमोसोम है जो कि डिप्लॉइड सेल में है। अगर मैं बोलूँ मुझे ट्रिप्लॉइड का नंबर निकालो, ट्रिप्लॉइड मतलब कि आपके हर एक क्रोमोसोम जो है वो तीन तीन के जोड़े में है, मतलब ये एक और जोड़ा इसके साथ जोड़ दो, ये एक और जोड़ा इसके साथ जोड़ दो, ये एक और क्रोमोसोम इसके साथ जोड़ दो, ये एक और क्रोमोसोम, एक और क्रोमोसोम, तो कितने जुड़ गए यहाँ पर गिनना जरा, कितने जुड़े हैं यहाँ पर? पांच जुड़ गए ना, एक दो तीन चार पांच, टोटल गिनिए कितने हैं, कितने हो जाएंगे टोटल, जल्दी से बताइए। अगर आप थ्री इंटू इसको यहाँ पर हैप्लॉइड एन का नंबर निकालो, two n is equal to ten है तो n is equal to five हो जाएगा। अब इस फाइव को इंटू फाइव करोगे तो पंद्रह हो जाएगा। अब इसको जरा गिन के देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह आया। इसी प्रकार अगर आप फोर्टी टू में भी अगर इसका प्लॉइडी लेवल थ्री एन हो गया है, इसका मतलब हर एक क्रोमोसोम तीन तीन के जोड़े में आ चुके हैं, मतलब हर एक क्रोमोसोम में एक एक जोड़ा जुड़, जुड़ चुका है। कितना? ट्वेंटी वन क्रोमोसोम इसमें एक्स्ट्रा जुड़ चुके हैं। अगर आप काउंट करोगे तो सिक्सटी थ्री ही आपका आंसर आएगा। चाहे करके देख लो, चाहे ऐसे करके देख लो, और आप प्रैक्टिकल किस तरीके से हो रहा है सेल के अंदर वो भी करके दिखा दिया। दोनों तरीकों से मैंने आपको करके दिखा दिया। समझ में आया मुनीता मीना? समझ में आया कुमारी संजू, मुनीता मीना? जल्दी से बताइए। बहुत बेहतरीन, अब तो समझ में आया होगा ना, सारे रॉन्ग होंगे, चॉकलेट मिलेगी। अरे भैया कुसुम रैकवार। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, इसी के साथ बेहतरीन क्वेश्चन अभी हमने किया है, इसको कॉपी में नोट कर लेना और तरीके से लिख लेना कि किस प्रकार किया था, और विद मैंने जो यहाँ पर एक्सप्लेन किया है ना, इसको भी कॉपी में अपने शब्दों में लिख लेना, ठीक है बेटा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, निम्नलिखित में से किसमें परागण स्वतः विवाही होता है? In which one of the following pollination is autogamous? किसमें प्योरली ऑटोगैमस होता है, पूरा का पूरा ऑटोगैमस। ऑटोगैमस मतलब सब सब युग्मनी, मतलब कहीं बाहर से परागण नहीं आ रहा है, हमेशा उसी के प्लांट के, उसी के फ्लावर से, उसी के परागकोश से आपका पॉलन ग्रेन और परागकण आएगा। यही बोला है ना, ऑटोगैमस क्या होता है? Transfer of pollen grain from anther to stigma of the same flower. एक ही पुष्प के अंदर परागण हो रहा है, इसको ऑटोगैमी बोलते हैं। जब एक पुष्प अलग अलग पुष्पों के बीच में हो रहा है जो सेम पौधे के, देखिए यहाँ पर मैं आपको बना के दिखाती हूँ, यह आपका फ्लावर है, ये भैया फीमेल पार्ट है, ये आपका मेल पार्ट है। अब यहाँ पर देखिए दूसरा प्लांट है, इसका एक फ्लावर है जिसमें ये तो फीमेल है और यहाँ पर एक फ्लावर है जिसमें ये क्या है, मेल विद्यमान है। इसको जरा अच्छे से बना लीजिए, ये वर्तिकाग्र, ये वर्तिका, ये अंडाशय, ये आपका फीमेल फ्लावर है, ये मेल। जब इन दोनों के बीच में हो रहा है, इन दोनों के बीच में हो रहा है, तो भैया इसको बोला जाता है क्या, इसको क्या बोला जाता है, गिटैनोगैमी बोला जाता है, गिटैनोगैमी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? गिटैनोगैमी बोला जाता है, जिसको हिंदी में गिटैनोगैमी को हिंदी में हम क्या बोलते हैं भैया, गिटैनोगैमी को हम हिंदी में क्या बोलते हैं, किसी को पता है?
भैया सजात पुष्पी बोलते हैं हिंदी में गिटैनोगैमी को सजात पुष्पी बोलते हैं। और ये जो हो रहा है यहाँ से यहाँ एक ही पुष्प में, इसको ऑटोगैमी बोलते हैं। आपका रिवीजन भी होता है क्वेश्चंस के साथ, हमने थ्योरी में तो किया है लेकिन अभी आपका रिवीजन्स भी हो रहा है, ध्यान रखना। आपके अच्छे से तैयारी भी हो रही है, एक बार कर लिया आप दोबारा से जब हम प्रैक्टिस करते हैं तो आपकी चीजें मजबूत होती हैं, ठीक है। इसको हल्के में मत लेना कि भैया हमने थ्योरी में किया है, क्वेश्चन करने की क्या जरूरत है। Question is the most important part of your theory. बिना क्वेश्चन के आपकी तैयारी कभी कंप्लीट नहीं होती है, मान के चलना। तो ऑटोगेमी हो गया, ऑटोगेमी सब युग्मनी हो गया। अब बोले इनमें से किसमें सब युग्मनी होगा? जीनोगेमी तो भैया पर परागण है, पर परागण को जीरोगेमी बोलते हैं, पर परागण को भैया जीनोगेमी बोलते हैं, तो इसको पहले ही काट दो। चेस्मोगेमस गिटैनोगेमी को भी काट दो क्योंकि अलग ही है ये तो, इसको तो इसको कहते हैं गिटैनोगेमी, ये है आपकी ऑटोगेमी। तो क्लिस्टोगेमी और चेस्मोगेमी में से किस में आपका ऑटोगेमस हो गया? क्या बात है, शानदार आंसर आप सभी मुझे कर रहे हैं। फर्स्ट ऑप्शन इसका सही उत्तर है। क्लिस्टोगेमस मतलब क्या होता है? मान लीजिए ये आपका प्लांट है, यहाँ पर एक पुष्प है, ये पुष्प बंद है, इस पुष्प के अंदर वर्तिकाग्र है, वर्तिका है और अंडाशय है। इस पुष्प के अंदर हमारा स्टेमन भी है, पुंकेसर भी है। और मान लीजिए ये एक और इस टहनी के ऊपर एक और पुष्प है, लेकिन ये जो पुष्प है ये खुला हुआ है। कैसा है? खुला हुआ है। खुला हुआ है तो भैया इसका वर्तिकाग्र भी है और यहाँ पर बेटा आपका स्टेमन भी है, पुंकेसर भी है, लेकिन ये एकदम खुला हुआ है। मतलब अगर यहाँ से पॉलन ग्रेन हो सकता है इसके ऊपर आ जाए, हो सकता है ना, बिल्कुल हो सकता है, हो सकता है इसका भैया पॉलन ग्रेन इसके ऊपर आ जाए। तो यहाँ पर जो आपका यहाँ पर क्या हो गया, इसको किस प्रकार की पॉलिनेशन बोला जाएगा? इसको बोला जाएगा जीनोगेमी और परपरागण बोला जाएगा, क्योंकि दूसरे पौधे के एंथर से इसके ऊपर आया है। इसका भी जा सकता है, ध्यान रखना, इसका पॉलन ग्रेन भी इसी के फ्लावर का इसका भी जा सकता है, लेकिन भैया रिस्क तो है ना कि कहीं और से परागण आ सकता है, कहीं और से परागकण आ सकता है, पॉलन ग्रेन आ सकता है, रिस्क रिस्क तो है ही भैया, कहीं और से परागकण आ गया तो, कहीं और से पॉलन ग्रेन आ गया तो वो पॉलिनेशन कर देगा। तो यहाँ पर प्योर ऑटोगेमी नहीं है, प्योर ऑटोगेमी सिर्फ क्लिस्टोगैमस में होती है। किसमें? क्लिस्टोगैमस में, ध्यान रखना। इसको बोला जाता है एश्योर्ड सीड सेट बनते हैं, क्योंकि यहाँ पर भैया होगा ही होगा, भैया यहाँ पर परागण होगा ही होगा, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर यहाँ पर रिस्क भी हो सकता है, इसको जरा मिटा दूं अगर आपको नहीं दिखाई दे रहा, यहाँ पर रिस्क भी हो सकता है, हो सकता है दूसरे फ्लावर से परागकण आया ही नहीं, कुछ दिक्कत हो गई, ये प्लांट को हटा दिया हमने, कुछ भी रीजन हो सकता है ना कि भैया इसने इसने पॉलन ग्रेन्स ही नहीं बनाए, तो यहाँ पर आपका पॉलन ग्रेन आए ही नहीं है इस इस स्टिग्मा के पास, इस वर्तिकाग्र के पास, तो यहाँ पर एश्योर्ड सीड सेट, यहाँ पर सीड नहीं बनेगा। तो भैया एश्योर्ड सीड सेट का एग्जाम्पल भी क्लिस्टोगैमस है, प्योर ऑटोगैमी का एग्जाम्पल भी क्लिस्टोगैमस है, क्योंकि क्लिस्टोगैमस एक क्लोज्ड फ्लावर है जिसके अंदर परागण होगा ही होगा, जिसके अंदर भैया निषेचन भी होगा होगा, तो एक एश्योर्ड सीड भी बनेंगे, उसमें सीड सेट भी होगा और ऑटोगैमस भी प्योर होगी, ध्यान रखना। इसीलिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका एकदम सही उत्तर है, मार्क कर लेना। क्वेश्चन नंबर 21 देखना, What is common between vegetative reproduction and apomixis? जल्दी से बताइए। एपोमिक्सिस बिना निषेचन के पौधा बनना, बिना निषेचन के आपके एग सेल से क्या बन जाना, डायरेक्ट युग्मनज और एम्ब्रियो बन जाना, और उस एम्ब्रियो से आपका एक नया पौधा बन जाना बिना निषेचन के, विदाउट फर्टिलाइजेशन, ये एपोमिक्सिस होता है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन क्या होता है? वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन को कायिक प्रजनन भी बोला जाता है और अलैंगिक प्रजनन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में कोई भी सोमैटिक सेल माइटोटिक डिवीजन करती है, है ना, और नया पौधा बनाती है। तो भैया एपोमिक्सिस में भी निषेचन नहीं हो रहा है ना, उसमें एपोमिक्सिस में फ्यूजन हो रहा है ना, तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में फ्यूजन हो रहा है। तो आपको ऑप्शंस देखने हैं और बताना है इन इन दोनों में कॉमन क्या है। आधी चीज तो मैंने ही आपको बता दी। ऑप्शन नंबर फर्स्ट पढ़िए, both occur round the year. Okay, first option. Both produces progeny identical to the parent. Third option, both are applicable to only dicot. क्या सिर्फ दो बीजपत्री, क्या सिर्फ द्विबीजपत्री पे भैया एपोमिक्सिस और पॉलीएम्ब्रियोनी होता है? तो भैया ये तो गलत है। क्या भैया ये सिर्फ एक साल में होता है? बोर आखिर एक साल में एपोमिक्सिस और पॉलीएम आपकी सॉरी जो आपकी सॉरी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन और एपोमिक्सिस होता है, क्या वो एक साल में होता है? तो ये भी गलत है। फोर्थ ऑप्शन देखिए, both bypass the flowering phase. भैया इसने बोला है कि इसमें फ्लावरिंग फेज होता ही नहीं है। आपकी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन और आपकी एपोमिक्सिस में फ्लावर बनता ही नहीं है, both bypass the flowering phase, तो ये भी गलत है। आंसर हो जाएगा second option is the right answer, क्योंकि दोनों में ही किस प्रकार की माइटोसिस, किस प्रकार का विभाजन होता है, समसूत्री और माइटोसिस डिवीजन होता है। और माइटोटिक डिवीजन के बाद बच्चा जो आपकी संतति बनती है, जो प्रोजेनी बनती है, वो एग्जैक्टली सिमिलर होती है पेरेंट प्लांट के, तो ध्यान रखना अपना। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, पवन परागण आम है, wind pollination is common in, किसमें आम है? ऑर्किड्स में, लेग्यूम्स में, लिलीज में या ग्रासेस में? जो भैया विंड पॉलिनेशन है वो किसमें आम है, किसमें कॉमनली होता है? तो ध्यान रखना ग्रासेस इसका सही उत्तर हो जाएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन था ये। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, एंजियोस्पर्म में कार्यात्मक मेगास्पोर विकसित होते हैं? जल्दी से बताइए। In angiosperm functional megaspore develops into, किसमें बदलते हैं? आपके जो ये मेगास्पोर हैं, जिसको गुरु बीजाणु भी बोलते हैं, गुरु बीजाणु मात्र कोशिका, मेगास्पोर्स जो आपके होते हैं भैया, नहीं मेगास्पोर्स कहाँ से बने? मेगास्पोर मेगास्पोर मदर सेल से बने मियोसिस के द्वारा। अब मियोसिस के द्वारा जो आपके चार मेगास्पोर्स बनते हैं, चार ही बनेंगे ना मियोसिस के बाद, चार सेल्स बनती है, इसमें से सिर्फ एक होता है जो फंक्शनल मेगास्पोर होता है। अब बोले इस फंक्शनल मेगास्पोर से आगे क्या बनेगा? एंडोस्पर्म बनेगा, पॉलन सैक बनेगा, एम्ब्रियो सैक बनेगा या फिर ओव्यूल बनेगा। तो जल्दी से आंसर दीजिए, गलत मत देना। आयुष तिवारी, कुमारी संजू, पिछला क्वेश्चन हो चुका है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप सभी अब आ जाइए, जल्दी से उत्तर देंगे क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर आप सभी देंगे कि उत्तर इसका क्या हो जाएगा। जल्दी से आंसर दीजिए भैया, जल्दी से आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 23 का गलत मत देना, गलत मत देना, पिट जाओगे, बता रही हूँ, गलत मत देना, बहुत लट पड़ जाएंगे। ये डी ऑप्शन वाले बहुत पिटेंगे बेटा, सच बता रही हूँ। इसका मतलब ये है कि भैया आपको, आपने कुछ नहीं पढ़ा थ्योरी में। अगर इस क्वेश्चन का आंसर दिया गलत दिया, इसका मतलब थ्योरी में कुछ नहीं पढ़ा आपने। छवि सिंह, मुनीता मीना, दिशा ठाकुर, वंदना तिवारी, प्रिया नागर आंसर दीजिए। रणवीर, बहुत बेहतरीन। और कोई बच्चा सी वाला या कोई डी वाला है अभी? अमन खिशुन भैया जल्दी से उत्तर दीजिए सभी फटाफट से। आंसर बहुत बेहतरीन अब आपने दिया है, एम्ब्रियो सैक इसका सही उत्तर होगा, भ्रूण थैली और भ्रूण कोश भी हम इसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भ्रूण कोश। तो नोट कर लीजिएगा, इससे बनता है आपका एम्ब्रियो सैक। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, बेहतरीन आंसर आप सभी करें, ऑप्शन नंबर थ्री इसका एकदम सही आंसर होगा। ये ए वाले कौन है भैया? अमन किशन भैया, बहुत ही गलत आंसर दे रहे हो तुम तो। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, फूल वाले पौधे में परागनली सबसे पहले आती है। In a flowering plant the pollen tube first arrives in, किसमें आती है? एग में सबसे पहले घुसती है, या फिर एंटीपोडल सेल में घुसती है, या फिर सिनर्जिड सेल में, सहायक कोशिका बोला जाता है इसको, लिखिए आप जरा, सहायक कोशिका में घुसती है, जल्दी से बताइए किसमें सबसे पहले घुसती है, या फिर सेंट्रल सेल में, जिसको केंद्रक और ध्रुवीय कोशिका भी बोलते हैं, ध्रुवीय कोशिका भी बोलते हैं, और इसके अंदर दो ध्रुवीय केंद्रक होते हैं, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। ध्रुवीय कोशिका मतलब पोलर न्यूक्लियाई। तो आपका ये जो एम्ब्रियो सैक होता है, ये जो आपका एम्ब्रियो सैक होता है, जिस साइड पे उसकी एग सेल्स होती हैं, ध्यान रखना, जिस साइड पे एग सेल होती है उस साइड को, उस रीजन को, जिस साइड पे आपकी एग सेल बनती है उसको माइक्रोपाइलर रीजन और बीजांड द्वार बोलते हैं। और जो इसके अपोजिट वाला एंड होता है, इसका विपरीत ध्रुव एंड होता है, उसको कौन सा बोलते हैं, छैलेजल एंड बोलते हैं। अब आप सभी को ध्यान होगा, है ना, किया था हमने। तो भैया आपका जो पॉलन ट्यूब घुसता है, परागनली घुसती है, वो माइक्रोपाइल से घुसती है। चलिए आंसर दीजिए, क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर क्या हो जाएगा भैया, फटाफट से उत्तर दे देंगे। ये आपके क्या है, सिनर्जिड सेल्स, ये एग सेल्स और ये एंटीपोडल सेल्स जिसको प्रत्यवसांत भी कहा जाता है। तो जल्दी से उत्तर दे दीजिए कि क्या हो जाएगा, ठीक है। सी, बहुत ही बेहतरीन आप सभी कर रहे हैं। सिनर्जिड सेल, सबसे पहले पॉलन ट्यूब सिनर्जिड सेल में घुसती है, उसके बाद सिनर्जिड सेल्स में इसके नर युग्मक रिलीज करती है, अपने मेल गैमीट रिलीज करती है, और एक मेल गैमीट एग सेल के पास और एक मेल गैमीट पोलर न्यूक्लियाई, दो पोलर न्यूक्लियाई के पास पहुंचता है, जिससे यहाँ पर तो एंडोस्पर्म बनता है, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस, और यहाँ पर आपका युग्मनज जिससे एम्ब्रियो और भ्रूण बनता है, ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए और लास्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following statement is wrong? Pollen grain remain viable for several months because their outer covering is made up of sporopollenin. तो फर्स्ट ऑप्शन एकदम सही दे रहा है भैया, स्पोरोपोलेनिन एक हार्डेस्ट लेयर है जिसकी वजह से पॉलन ग्रेन और परागकण बहुत समय तक, बहुत सालों तक जिंदा रहता है, उसको कोई हानि नहीं पहुंचती है। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, no enzyme can degrade sporopollenin, तो ये भी एकदम सही है। Pollen grain are well represented in fossil strata due to sporopollenin, तो ये भी सही है।
Pollen wall has cavities containing protein, तो ये एकदम गलत है भैया, जर्म पोर होते हैं और ये पोर वो होते हैं जहां पर स्पोरोपोलिनिन एब्सेंट होता है, वहां पर जर्म पोर बन जाते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25 नोट कर लेना, और ये लास्ट क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दे रही हूँ। इसके बाद मैं आपको पांच क्वेश्चंस दूंगी जो होमवर्क के लिए होंगे, जो आप अपनी कॉपी में सॉल्व करेंगे और कल मुझे इसका आंसर देंगे आप क्लास में कि आपकी लास्ट के जो फाइव क्वेश्चंस मैंने पीडीएफ में आप, आपको अपलोड करवा दूंगी। ऐप पर भी आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, टेलीग्राम पर भी आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी, तो वहां से ले लीजिएगा बेटा। चलिए, तो यहीं पर मैं क्लास को खत्म कर रही हूँ। होप आप सभी को चीजें अच्छे से समझ आई हूँ, अच्छे से चीजें सभी ने सीखी हूँ और चीजों को समझते हुए हम इस क्लास को खत्म कर देंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।